हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम मार्केट जैसा सुपर स्पॉन्जी फ्लफी केक। तो फ्रेंड्स, इस केक को बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। घर के सामान से बिल्कुल मार्केट जैसा केक हम बहुत सस्ते में बना के तैयार कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के इस केक रेसिपी को बनाना देख लेते हैं। रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे। तो हमने यहाँ बाउल ले लिया है और कप से हमने आधा कप फ्रेश दही लिया है। बिल्कुल ये खट्टी नहीं है। तो फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो हमें दही लेना है वो खट्टा नहीं लेना है। और हमने 1/4 कप यहाँ रिफाइंड तेल ले लिया है। तो फ्रेंड्स, आप घर का कोई बर्तन जैसे कटोरी, कप, ग्लास मेजरिंग के लिए ले सकते हैं। अगर जो आप आधा कटोरी दही लेते हैं तो उसी कटोरी से 1/4 कटोरी आपको रिफाइंड तेल लेना है। तो इसको अच्छे से फेंट के मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसे साइड में रखेंगे और हमने यहाँ ले लिया है चीनी। तो चीनी को बारीक पीस लिया है। मेरे पास शुगर पाउडर नहीं था तो मैंने चीनी को मिक्सर जार में डाल के बारीक पीस लिया था। तो अब चीनी को भी नाप के डालना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ उसी कप से, जिस कप से हमने दही लिया है उसी कप से 1 कप इसमें चीनी का पाउडर ले लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पूरा भर के हमने लिया है और इसमें इसको डाल देंगे चीनी के पाउडर को। अगर जो आप कटोरी से नाप रहे हैं तो जिस कटोरी से आपने आधा कटोरी दही लिया है उसी कटोरी से 1 कटोरी शुगर पाउडर यानी चीनी का पाउडर ले लीजिएगा। और दही के वजह से कप में थोड़ा सा शुगर पाउडर चिपक गया था तो हमने आधा चम्मच इसमें शुगर पाउडर और ऐड कर दिया है और इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको फेंटते हुए बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी तक फेंट के बिल्कुल स्मूथ बना लेना है। लग रहा है ना बिल्कुल एकदम मक्खन की तरह। तो एकदम ऐसे ही आपको फेंट के तैयार करना है जिससे हमारा केक बहुत ही फ्लफी बनेगा। और अब डाल देंगे यहाँ वनीला एसेंस। तो बहुत ज़्यादा नहीं, यहाँ हमने 1/4 टीस्पून इसमें वनीला एसेंस डाल दिया है। इसको भी इसके साथ अच्छे से हम फेंट कर मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से हमने फेंट लिया। अब इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट डालेंगे। तो हमने यहाँ उसी कप से 1 कप ये मैदा ले लिया है जिस कप से हमने दही को लिया था। तो कप ज़्यादा गीला इस वजह से मैंने नाप के इस कटोरी में ले लिया है। तो सबसे पहले हम इसे छान लेंगे। छानने से केक बहुत अच्छा फ्लफी और बिल्कुल जालीदार स्पॉन्जी बनता है। तो इसमें ये मैदा हम डाल देंगे।
बिल्कुल मार्केट वाला लुक आए इसके लिए हमने यहाँ 1/4 कप ये ले लिया है कॉर्नफ्लोर। तो फ्रेंड्स, क्योंकि हमारा जो कप था उसमें तेल लग चुका था, इसलिए हमने नाप के पहले से ही कटोरी में रख लिया था। तो मेजरिंग का आप खास ध्यान रखिएगा। इन दोनों को अच्छे से हमने छान लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो दूध हम उसी कप से लेंगे जिस कप से हमने दही लिया था। तो यहाँ भर के हमने दूध नहीं लिया है, यानी पौना कप हमने दूध लिया है। ये फुल क्रीम दूध हमने लिया है। तो इसमें एक ही बार नहीं डालेंगे, थोड़ा दूध डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि एक ही बार अगर जो हम दूध ज़्यादा डाल देंगे तो इसमें गांठें पड़ जाएंगी। तो थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसको मिक्स करते हुए एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है। आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ पेस्ट बना है। कम से कम 3-4 मिनट लगा है इसको इस तरीके से फेंट के स्मूथ बनाने में। तो अब हम इसको साइड में रखेंगे और हमने ले लिया है यहाँ एक घर का भगोना। आप चाहें तो घर का केक टीन आता है उसे ले सकते हैं या घर का कोई टिफ़िन ले सकते हैं। मैंने यहाँ भगोना ले लिया है और इसको अच्छे से तेल से ग्रीस करके इस पर बटर पेपर लगा दिया है। बटर पेपर को भी ग्रीस कर लिया है और बर्तन में पहले से ही मैंने सेट कर लिया है ताकि हमारा काम फटाफट हो जाए। तो अब हम ले लेंगे इस केक के मिक्स को और इसमें डालेंगे अब हम इनो। तो एक पैकेट इनो यहाँ मैं पूरा डाल दूँगी और इसको एक्टिवेट करने के लिए ऊपर से थोड़ा सा दूध और डाल देंगे। अब इसको अच्छे से फेंट लेना है। तो फ्रेंड्स, बहुत हार्डली नहीं, एकदम स्मूथली इसको फेंट लेना है ताकि बिल्कुल ये फ्लफी हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि ये मिक्स करते हुए बिल्कुल इसका जो झाग है वो इसी के साथ मिक्स हो जाएगा। इस कंसिस्टेंसी तक हमें फेंटना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से ये फिट चुका है, मिक्स हो चुका है। तो अब हम फटाफट इस बैटर को इस भगोने में या केक टिन में हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बहुत पतला कर देंगे तो केक पकने में ज़्यादा टाइम लगेगा, बहुत गाढ़ा रहेगा तो केक अच्छे से फूलेगा नहीं। इसको आप टैप टैप कर लेंगे ताकि इसके जो एयर बबल वगैरह हैं टूट जाएं, फूट जाएं। और अब हमने यहाँ पहले से भगोना रख दिया था गर्म होने के लिए, प्री हीट हो चुका है। तो अब इसमें हम दूसरे ये छोटे वाले भगोने को सेट कर देंगे और लो टू एकदम लो फ्लेम पर, लो टू मीडियम नहीं, बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको हम कम से कम 50 मिनट तक बेक होने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, 50 मिनट बाद अब हम इसको देख लेते हैं और आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छे से फूल चुका है। यहाँ अब टूथपिक से या घर का आप नाइफ़ ले लें इसको चेक करने के लिए। देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकला, यानी ये बहुत अच्छे से बेक हो चुका है।
बिल्कुल क्लीन है ये टूथपिक। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा हम ठंडा हो जाने देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल ये ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे अलग बर्तन में, यानी डीमोल्ड कर लेंगे। तो अब हमने ले लिया है एक बड़ा सा प्लेट और इस पर रख के ऐसे पलट लेंगे, बहुत आराम से ये निकल जाएगा। ये देखिए, बहुत ही स्पंजी, बहुत ही टेस्टी भी आप कह सकते हैं, क्योंकि हमने इसको दूध से बनाया है तो काफ़ी टेस्टी भी है। और जो वनीला एसेंस डाला है इससे बहुत अच्छा इसमें खुशबू आता है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो अब हम इस बटर पेपर को बहुत आराम से निकाल देंगे। कलर आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से ये बेक हो चुका है। कोई कह नहीं सकता कि इसे हमने बिना ओवन का बेक किया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल स्पॉन्जी, एकदम लाजवाब हमारा फूला फूला केक बनके तैयार हुआ है। मैं यहाँ आपको हाथ में भी लेके दिखाती हूँ कि ये कितना स्पॉन्जी है। ये देखिए, दबाने से ही आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ही स्पॉन्जी बना है। ये देखिए, मैं आपको बहुत अच्छे से दिखाऊंगी, बिल्कुल क्लियर दिखाऊंगी। एकदम स्पॉन्जी ये केक बनता है। तो पहले मैं आपको काट के दिखाती हूँ कि इसका अंदर का टेक्सचर कैसा है। फ्रेंड्स, यहाँ मैं एक बात और बता देती हूँ, ये हल्का सा भी गर्म था, एकदम ठंडा होने के बाद आप काटिएगा, जिससे इसका बिल्कुल ये जो दाना दाना है आपको खिला खिला दिखेगा। बिल्कुल गर्म में मत काटिएगा, नहीं जब गर्म रहता है तो ये चिपकने का डर रहता है। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो बिल्कुल स्पॉन्जी बन के तैयार होगा। और ये जो हमारा केक है बहुत ही स्पॉन्जी, बहुत ही सॉफ्ट बना है, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बना था। ये देखिए इसका सॉफ्टनेस, थोड़ा सा अगर जो हम इसमें कॉर्नफ्लोर डाल देते हैं तो बहुत ही स्पंजी, बहुत ही सॉफ्ट ये केक बनके तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, केक की ये रेसिपी आपको कैसी लगी अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली में इसे शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय Shri Hari, thank you for watching.